आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में बोला है कि ए वेक्टर दिया हुआ है, बी वेक्टर दिया हुआ है, ठीक है, सी वेक्टर का मॉडुलस दिया हुआ है। तो वैल्यू पूछिए, मैक्सिमम वैल्यू पूछिए A cross B, B cross C, C cross A की, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले वी नो दैट की वी नो दैट एक प्रॉपर्टी होती है वेक्टर्स की जो A cross B, B cross C, ठीक है, और सी क्रॉस ए, इसका जो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट होता है ये होता है A vector B vector C vector के स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट के स्क्वायर के इक्वल, ठीक है। सो ये वाली इस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके यहाँ पे हम लोग इसको फर्दर सॉल्व करने वाले हैं। इसका मतलब अगर मैं box of A B C निकालूं सो उसको क्या लिख सकता हूँ, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट को A cross B dot C, ठीक है। सबसे पहले तो ए क्रॉस बी करते हैं। सो ये तो डिटर्मिनेंट से सॉल्व करेंगे, I cap J cap K cap, A vector दिया हुआ है वन वन टू, ठीक है, और बी वेक्टर है one two two, one two two, ठीक है। सो ये हो जाएगा I cap of two minus four minus J cap of two minus two plus K cap of two minus one, that means minus two I cap plus K cap, ठीक है। ये तो हो गया ए क्रॉस बी। अब बॉक्स ऑफ ए बी सी क्या बन गया फिर, बॉक्स ऑफ ए बी सी बन गया minus two I cap plus K cap का डॉट आ गया सी के साथ, ठीक है। सो इट मीन्स कि अगर यहाँ पे सबसे पहले इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ये हो सकता है minus two I cap plus K cap इसका modulus, modulus of C cap और दोनों के बीच में एंगल कॉस थीटा। सो ठीक है, तो मान लेता हूँ ये मेरा कुछ सी वेक्टर ऐसे है और ये जो टू आई कैप माइनस के two I cap plus K cap ये कुछ ऐसे, दोनों के बीच में एंगल क्या है थीटा, ठीक है। सो मॉडुलस ऑफ ये हो जाएगा root five, modulus of C दिया हुआ है वन, ठीक है, कॉस थीटा, यानी ये हो गया root five cos theta. So A vector B vector C vector के स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट का स्क्वायर कितना हो गया फाइव कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब इन दोनों की मैक्सिमम वैल्यू कब आएगी, जब थीटा क्या हो जीरो डिग्री हो, ठीक है। इट मीन्स ये मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी इसकी फाइव, हेंस आंसर कितना आ गया फाइव।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।